हेलो बच्चों, आज के इस वीडियो में हम प्रयास इंग्लिश कक्षा फोर और फिफ्थ की जो हमारी वर्कबुक है, इसकी वर्कशीट को करने जा रहे हैं। तो आप इसको सीखने के लिए अपनी वर्कबुक निकाल लें और वर्कबुक में पेज नंबर जो हमारा दो है, जहाँ पर हमें वर्कशीट नंबर एक दी गई है। वर्कशीट नंबर एक जो है, हम इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। तो आपको क्या करना है यहाँ पर देखें। Let us sing the rhyme हमें यहाँ पर इस राइम को जो है गाना है, इसे पढ़ना है। तो अपनी फिंगर रखिएगा और इस तरह से जैसे हम पढ़ रहे हैं उस तरह से आपको पढ़ना है। तो देखिए flying man flying man flying man flying man up in the sky. Where are you going to? Flying so high over the mountains and over the sea. Flying man, flying man, can you take me? अब देखिए इसी को हम थोड़ा सा अब स्पीड से पढ़ेंगे है ना? तो हम इसको पहले थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं स्क्रीन को। अब देखिए अब पढ़ना शुरू करते हैं वापस। तो आपको साथ साथ बोलना है flying man flying man up in the sky where are you going to flying so high over the mountains and over the sea. Flying man, flying man, can you take me? तो ये हमारा क्या है यहाँ पर? फ्लाइंग मैन है और इस फ्लाइंग मैन के बारे में हमारी ये पूरी पोएम थी। एक बार वापस पढ़ें। तो चलिए शुरू करते हैं। Flying man flying man up in the sky where are you going to flying so high over the mountains and over the sea flying man flying man can you take me तो जब आप बार बार इसको प्रैक्टिस करेंगे तो इस तरह से जल्दी जल्दी आप अच्छे से बोल पाएँगे। इसलिए मैंने आपको स्लो और फास्ट दोनों स्पीड में इसको पढ़ के सुनाया है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर हमारा टू हमारा क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है? ड्रॉ ड्रॉ मतलब ड्राइंग करनी है हमें। द थिंग्स चीज़ों की That you can identify in the poem, जो कि चीजें आप पोएम में देख पाए, उनको पहचान पाए। अब देखो, हमने सबसे पहले देखा यहाँ पर एक माउंटेन। माउंटेन का मतलब क्या होता है? पहाड़, पर्वत। तो हम यहाँ पर एक पहाड़ बना देते हैं, है ना। अब जैसे हमने यहाँ पर क्या बना दिया, पहाड़ बना दिया इस तरह से। और अब हमें समुद्र बनाना है तो हम यहाँ पर समुद्र बना देते हैं। जैसे यहाँ पर हमें पानी दिखाना, आप इस तरह से लहरें दिखा सकते हैं समुद्र की, या डैश डैश करके पानी दिखा सकते हैं, ठीक है। फिर हमने कहा फ्लाइंग, यानी कि फ्लाइंग कौन करता है, बर्ड्स करते हैं स्काई में, तो हमने आकाश में उड़ते हुए पक्षी दिखा देने इस तरह से, ठीक है। तो इस तरह से आप जो भी चीजें इसमें देख रहे हैं, स्काई, स्काई के लिए आप यहाँ पर बादल भी बना सकते हैं, क्लाउड, स्काई में बादल होते हैं ना, तो हम यहाँ पर इस तरह से बादल बना सकते हैं स्काई में। ये हमारे क्लाउड्स हो गए। और जहाँ पर क्या हो रहे हैं, बर्ड्स जो है फ्लाइंग कर रहे हैं, और फ्लाइंग मैन तो हमारा दिया ही है। तो इस तरह से हमारी ये वर्कशीट कंप्लीट होती है। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में वर्कशीट 2 के साथ। तो वर्कशीट नंबर 2 को प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और नोटिफिकेशन बेल ऑन कर दें घंटे वाला बटन दबाकर, ताकि आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन जल्दी मिल जाए।